हे दोस्तों नमस्कार, हमारे अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों Gntst की जो काउंसलिंग है वो ख़त्म हो चुकी है, फर्स्ट काउंसलिंग 29 नवंबर को। अब दोस्तों जो है आपको इंतज़ार है आपका जो है फर्स्ट अलॉटमेंट यानी कि कब आएगा। दोस्तों इसकी जो डेट है मैं आपको बता दूं, 4 दिसंबर को आपका फर्स्ट अलॉटमेंट आएगा और 5 से 8 दिसंबर के बीच में आप जो है कॉलेज में अपनी मतलब कॉलेज विजिट कर सकते हैं, कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद आपको ये आ, पता चल जाएगा कि किस कैटेगरी में कितने ज़्यादा फॉर्म डलते हैं और किस कैटेगरी में कितना क्या कंपटीशन है। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ फ्रेंड चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो आइए दोस्तों देखते हैं। ये दोस्तों आ, मतलब ओरिजिनल डॉक्यूमेंट मैं आपको बता रहा हूँ जो कि व्यापम की वेबसाइट से लिया है पूरा डेटा। तो आइए देखते हैं फ्रेंड्स, ये आप देख सकते हैं जब रिजल्ट आया था Gntst का तो उसमें फ्रेंड देखिए ये आ, मतलब टोटल कैंडिडेट मतलब आ, कितने कैंडिडेट ने अटेंड किया था। ये दोस्तों कैटेगरी वाइज है, ऊपर का दोस्तों जनरल है, नीचे का एससी है, एस फिर दोस्तों थर्ड नंबर का एसटी है और फोर्थ नंबर का ओबीसी है। तो फ्रेंड आपको इसमें एक चीज़ देखने को मिल रही होगी कि जनरल कैटेगरी में जो स्टूडेंट हैं मतलब पेपर देने के लिए कम स्टूडेंट आए थे और उसके बाद में एससी में ज़्यादा, उसके बाद में एसटी में दस हज़ार और दोस्तों ओबीसी में अठारह हज़ार यानी कि उन्नीस हज़ार के आसपास टोटल जो है लगभग साढ़े इकतालीस हज़ार स्टूडेंटों ने पेपर दिया था। तो फ्रेंड आप समझ सकते हैं आप जिस भी कैटेगरी से हैं तो आपकी कैटेगरी में कितना का कंपटीशन है। सबसे ज़्यादा फॉर्म की बात करें तो ओबीसी में है, उसके बाद एसटी में है। मैं आपको बता दूं एसटी की आबादी जो एमपी में एससी से ज़्यादा है। एससी लगभग एमपी में सोलह सत्रह परसेंट के आस सोलह परसेंट के आसपास है, लेकिन दोस्तों जो एसटी है इक्कीस बीस परसेंट के आसपास है, इसीलिए दोस्तों इनके फॉर्म भी ज़्यादा है। तो ठीक है फ्रेंड, इस वीडियो को देखने के बाद आपको मालूम चला गया होगा कितना क्या कंपटीशन है आपकी कैटेगरी में। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब।